शिव बाबा याद है ना? तक आत्मय वापिस घर नहीं लोटेंगी तब तक नई दुनिया में भी आने ही सकेंगे बाबा ने कहा अब तुम्हें पुरुशोत्तम बनने का अर्थात देवताओं जैसा बनने का पुरुशार्थ करना है जब आसुरी गुण निकाल दैवी गुण धारन करेंगे तभी सत् बेहद का बाप तुम बच्चों के लिए नई दुनिया बना रहे हैं तो इसका ब्रिसान को भूल, परिसान को और परिसान सापन करने वाले बाप को याद करना है बाबने कहा और सब संग तोड एक मुझ बाप को याद करो तो ऐसी दुनिया में चले जायेंगे जहाँ ही सुख है यहां तो सब मनुष्य पांच विकारों रूपी रावन की जेल में दुखी हैं बाप ही आकर उन्हें जेल से छुडाते और सदा सुखी बनाते और लास्ट में बाब ने कहा तुम बच्चे भी बाप समान मनुष्यों को जियदान देते हो आधा कल्प के लिए उन् सब दुखों से दूर कर देते हो अर्थात मनुष्य से देवता बनाते हो इसलिए बाप माताओं की महिमा करते हैं तुम माताएं ही सारी स्रिष्टी को बहिस्थ बनाती हो तभी तो गायन है ना वंदे मात्रम और अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से मूरली का सार मीठे बच्चे शरीर सहित जो कुछ भी देखने में आता है यह सब विनाश होना है तुम आत्माओं को अब घर लोटना है इसलिए पुरानी दुनिया को भूल जाओ प्रश्न तुम बच्चे किन शब्दों में सभी को बाप का मैसेज सुना सकते हो उत्तर सभी को सुनाओ कि बेहद का बाप बेहद का वर्सा देने आया है अब हद के वर्से का समय पूरा हुआ अर्थात भक्ति पूरी हुई अब रावन राज्ये समाप्त होता है बाप आया है तुम्हें रावन पांच विकारों की जेल से छुडाने यह पुरुशोत्तम संगम युग है इसमें तुम्हें पुरुशार्थ कर दैवी गुण वाला बनना है सिर्फ पुरुशोत्तम संगम युग को भी समझ लें तो स्थिती स्रेष्ट बन सकती है ओम शान बाबा पूछते अब रुहानी बच्चे क्या कर रहे हैं अव्यभिचारी याद में बैठे हैं एक होती है अव्यभिचारी याद दूसरी होती है व्यभिचारी याद अथ्वा अव्यभिचारी भक्ति जब पहले शुरू होती है तो सब शिव की पूजा करते हैं उच्च तेउंच भगवान वही हैं, वह बाप भी हैं, फिर शिक्षक भी हैं, पढ़ाते हैं, क्या पढ़ाते हैं, मनुष्य से देवता बनाते हैं, देवता से मनुष्य बनने में तुम बच्चों को चुरासी जिनम लगे हैं, और मनुष्य से देवता बनने में एक सकिंड लगता है यह तो बच्चे जानते हैं, हम बाप की याद में बैठे हैं, वह हमारा टीचर भी है, सत्गुरू भी है, योग सिखाते हैं कि एक की याद में रहो, वह खुद कहते हैं, हे आत्माओ, हे बच्चे, देह के सब संबंद छोड़ो, अब वापिस जाना है, यह पुरानी दुनिय बदल रही है, अब यहां रहना नहीं है, पुरानी दुनिया के विनाश के लिए ही यह बारूद आदी बनाए हुए हैं, नेचुरल कलेमिटीज भी मदद करती है, विनाश तो होना है जरूर, तुम पुरिशोत्तम संगम युग पर हो, यह आत्मा जानती हैं, हम अभी आप कहते हैं, इस पुरानी दुनिया, पुरानी देहे को भी छोड़ना है, देहे सहित जो भी इस दुनिया में देखने में आता है, यह सब विनाश हो जाना है, शरीर भी खत्म होना है, अब हम आत्माओं को घर लोटना है, लोटने बिगर नई दुनिया में आ नहीं अब तुम पुरुशोत्तम बनने का पुरुशार्थ कर रहे हूँ, पुरुशोत्तम है यह देवताएं, सबसे उंच ते उंच है निराकार बाब, फिर मनुष्य स्रिष्टी में आओ, तो इसमें है उंच देवता, वे भी मनुष्य हैं, परन्तु दैवी गुणों वाले, फि किसको? तुम बच्चों को, तुम बच्चे पढ़ रहे हो, औरों को भी पढ़ाते हो, सिर्फ बाप कही मैसेज देना है, बेहद का बाप, बेहद का वड़सा देने आए हैं, अब हद का वड़सा पूरा होता है, बाप ने समझाया है, पांच विकारों रुपी रावन की ज सब को रावन की जेल से छुड़ाए, सदा सुखी बनाते हैं। बाप के सिवाए, मनुष्य को देवता कोई बना न सके। तुम यहां बैठे हो मनुष्य से देवता बनने के लिए। अभी है कलियुग, बहुत धर्म हो गए हैं। तुम बच्चों को रचता और रचना का परीचे खुद बाप बैठ देते हैं। तुम सिर्फ इश्वर, परमात्मा कहते थे। तुमको यह पता नहीं था कि वेह बाप भी है, टीचर भी है, गुरु भी है। उनको कहा जाता है सत्गुरु, अकाल मूर्द भी कहा जाता है, तुमको आत्मा और जीव कहा जाता है। वेह अकाल मूर्द इस शरीर रुपी तक्त पर बैठे हैं, वेह जन्म नहीं लेते हैं। तो वे अकाल मूर्द बाप बच्चों को समझाते हैं, मेरा अपना रत नहीं है, मैं तुम बच्चों को पावन कैसे बनाओं, मुझे तो रत चाहिए न? अकाल मूर्थ को भी तख्त तो चाहिए अकाल तख्त मनुष्य का होता है और कोई का नहीं होता तुम हर एक को तख्त चाहिए अकाल मूर्थ आत्मा यहां विराजमान है वे सभी का बाप है उनको कहा जाता है महाकाल वे पुनर जनम में नहीं आते हैं तुमात्माई पुनरजनम में आती हूँ, मैं आता हूँ कल्प के संगम युगे, भक्ती को रात, ग्यान को दिन कहा जाता है, यह पक्का याद करो, मुख्ये हैं ही दो बातें, अल्फ और बे, बाप और बादशाही, बाप आकर बादशाही देते हैं, और बादशाही के भी कहा जाता है, भगवानों आज, भगवान तो है निराकार, उनका भी पार्ट होना चाहिए, वे हैं उंच ते उंच भगवान, उनको सभी याद करते हैं, बाप कहते हैं, ऐसा कोई मनुष्य नहीं होगा, जो भक्ती मार्ग में याद न करता हूँ, दिल से ही सब पुकार हैं, हे भगवान, हे लिबरेटर, ओ गोड फादर, क्योंकि वे हैं सभी आत्माओं का फादर, जरूर बेहद का ही सुख देंगे, हद का बाप हद का सुख देते हैं, कोई को पता नहीं, अब बाप आए हैं, कहते हैं बच्चों, और संग तोड, मुझ एक बाप को याद करो यह भी बाप ने बताया है, तुम देवी देवता नई दुनिया में रहते हो, वहां तो अपार सुख है, उन सुखों का अंत नहीं पाया जाता है, नए मकान में सदेव सुख होता है, पुराने में दुख होता है, तब तो बाप बच्चों के लिए नया मकान बनवाते हैं, बच्चों का बुद्धी योग नए मकान में चला जाता है यह तो हुई हद की बात अभी तो बेहद का बाप नई दुनिया बना रहे है पुरानी दुनिया में जो कुछ देखते हो वे कब्रिसान होना है अभी परिसान सापन हो रहा है तुम संगम युग पर हो, कल युग की तरफ भी देख सकते हो, सत्युग की तरफ भी देख सकते हो, तुम संगम युग पर साख्षी हो देखते हो, प्रदर्शनी में अथ्वा म्यूजियम में आते हैं, तो वहां भी तुम संगम पर खड़ा कर दो, इस तरफ है कल युग, उ उससरफ है सत्युग हम बीच में हैं बाप नई दुनिया सापन करते हैं जहां पर बहुत थोड़े मनुष्य होते हैं और कोई भी धर्म वाला नहीं आता है सिर्फ तुम ही पहले पहले आते हो अभी तुम स्वर्ग में जाने का पुरुशार्थ कर रहे हो पावन बनने के अंति धाम में ले चलो परम धाम को कहा जाता है स्वीट हो अभी हमको घर जाना है जिसको मुक्ति धाम कहा जाता है जिसके लिए ही सन्यासी आदिशिक्षा देते हैं वे सुख धाम का ग्यान दे नहीं सकते वे हैं निवरिती मार्ग वाले तुम बच्चों को समझाया गया ह कौन कौन धर्म कब कब आते हैं मनुष्य स्रिष्टी रूपी जाड में पहले पहले फांडेशन तुम्हारा है बीज को कहा जाता है व्रिक्षपती बाप कहते हैं मैं व्रिक्षपती ऊपर में निवास करता हूँ जब जाड एकदम जड़जडी भूत हो जाता है तब मैं आता हूँ देवता धर्म सापन करने बनेन ट्री का बड़ा वंडर्फुल जाड है बिगर फाउंडेशन बाकी सारा जाड खड़ा है इस बेहद के जाड में भी आदिसनातन देवी देवता धर्म है नहीं बाकी सब धर्म खड़े हैं तुम मूल वतन निवासी थे यहाँ पार्ट बजाने आये हो तुम बच्चे औल राउंड पार्ट बजाने वाले हो इसलिए 84 जन्म है maximum फिर minimum एक जन्म मनुष्य फिर कह देते 84 लाख जन्म वे भी किसके होंगे यह भी समझ नहीं सकते बाप आकर तुम बच्चों को समझाते हैं 84 जन्म तुम लेते हो पहले पहले मेरे से तुम बिछुडते हो सत्यूगी देवताइं ही पहले होते है जब वह आत्में यहाँ पार्ट बजाती हैं तो बाकी सब आत्म कहां चली जाती हैं यह भी तुम जानते हो बाकी सबात्माई शान्तिधाम में होती है तो शान्तिधाम अलग हुआ ना बाकी दुनिया तो यही है पार्ट यहां बजाते हैं नई दुनिया में सुख का पार्ट पुरानी दुनिया में दुख का पार्ट बजाना पड़ता है सुख और दुख का यह खेल है वेह राम राज्ये दुनिया में कोई भी मनुष्य यह नहीं जानते कि स्रिष्टी का चक्र कैसे फिड़ता है ना रच्यता को ना रच्ना के आदी मध्यांत को जानते है ग्यान का सागर एक बाप को ही कहा जाता है रच्यता और रच्ना के आदी मध्यांत का ज्यान कोई शास्त्र में है नहीं मैं तुमको सुनाता हूँ फिर यह प्राय लोप हो जाता है सत्युग में यह रहता नहीं भारत का ही प्राचीन सहज राज्योग गाया हुआ है गीता में भी राज्योग नाम आता है बाप तुम्हें राजयोग सिखला कर राजाई का वर्सा देते हैं बाकी रचना से वर्सा मिलना सके वर्सा मिलता है ही रचता बाप से हर एक मनुष्य क्रियेटर है बच्चों को रचते हैं वे है हद के ब्रह्मा ये है बेहद के ब्रह्मा वे है निराकार आत्माओं की पिता वे है लौकिक पिता यह फिर है प्रजापिता प्रजापिता कब होना चाहिए क्या सत्यूग में नहीं पुरुशोत्तम संगम युग पर होना चाहिए मनुश्यों को यह भी पता नहीं कि सत्यूग कब होता है उन्होंने तो सत्यूग कल्यूग आदी को लाखों वर्ष दे दिये हैं बाप समझाते हैं बारा सो पचास वर्ष का एक यूग होता है 84 जन्मों का भी हिसाब चाहिए ना सीड़ी का भी हिसाब चाहिए हम कैसे उतरते हैं पहले पहले फाउंडेशन में हैं देवी देवता उनके बाद फिर आते हैं इसलामी बौधी बाप ने जाड का राज भी बताया है बाप के सिवाए तो कोई सिखला न सके तुमको कहेंग यह चित्र आदी कैसे बनाये किसने सिखाया बोलो बाबा ने हमें ध्यान में दिखाया फिर हम यहां बनाते हैं फिर उनको बाप ही इस रत में आकर करेक्ट करते हैं कि ऐसे ऐसे बनाओ खुद ही करेक्ट करते हैं श्री कृष्ण को श्याम सुन्दर कहते हैं प्रंतु तो समझ नहीं सकते कि क्यों कहा जाता है यह वैकूंट का मालिक था तो गोरा था फिर गावडे का छोरा तो सामरा बना इसलिए उनको ही शाम सुन्दर कहते हैं यही पहले आते हैं तत्तवम इन लक्षमिनारेन की राजाई चलती है आदिसनातन देवी देवता धर्म की सापना कौन करते हैं ये भी किसको पता नहीं है भारत को भी भुलाये हिंदुसान की रहवासी हिंदू कह देते हैं मैं भारत में ही आता हूँ भारत में देवताओं का राज्य था जो अब प्रायलोफ हो गया है मैं आता हूँ फिर से सापना करने पहले पहले है ही आदिसनातन देवी देवता धर्म यह जाड वृधी को पाता रहता है नए नए पत्ते मठ पंध पिछाडी में आते हैं तो उनकी भी शोभा हो जाती है फिर अंत में जब सारा जाड जड़डी भूत अवस्था को पाता है तब फिर मैं आता हूँ यदा यदा ही धर्मश्यक लानिर भवती भारत आत्मा अपने को भी नहीं जानती तो बाप को भी नहीं जानती अपने को भी गाली देते बाप को और देवताओं को भी गाली देते रहते तमों प्रधान बेसमझ बन जाते हैं तब मैं आता हूं पतित दुनिया में ही आना पड़े तुम मनुष्यों को जीयदान देने अर्थात मनुष्य से देवता बनाते हैं सब दुखों से दूर कर देते हो सोभी आधा कल्प के लिए गायन भी है ना वंदे मात्रम कौन सी माताएं जिनकी वंदना करते हैं तुम माताएं हो सारी सृष्टी को बहिस्स बनाती हो भल पुरुष भी है लेकिन मैजोरिटी माताओं की है इसलिए बाप माताओं की महिमा करते हैं बाप आकर तुमको इतनी महिमा लायक बनाते हैं। अच्छा मीठे मेठे सिकी लधे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमसे। अपार सुखों की दुनिया में चलने के लिए संगम पर खड़ा होना है, साक्षी हो, सब कुछ देखते हुए बुध्धी योग नई दुनिया में लगाना है, बुध्धी में रहे अभी हम वापिस घर लोट रहे हैं, दूसरी पोइंट, सभी को जियदान देना है, मनुष्य से देवता बनाने की सेवा करनी है, बेहद के बाप से पढ़कर दूसरों को पढ़ाना है, दैवी गुन धारन करने और कराने हैं, वर्दान, सदा स्रेष्ठ समय प्रमान, स्रेष्ठ कर्म करते, वह वह के गीत गाने वाले भाग्यवान आत्मा भव, सदा स्रेष्ठ समय प्रमान, स्रेष्ठ कर्म करते, वह वह के गीत गाने वाले भाग्यवान आत्मा भव, इस स्रेष्ठ समय पर सदा स्रेष्ठ कर्म करते, वह वह के गीत मन से गाते रहो, वह मेरा स्रेष्ठ कर्म या वह स्रेष्ठ कर्म सिखलाने वला बाबा, तो सदा वह वह के गीत गाओ, कभी गलती से भी दुख का नजारा देखते भी, हाई शब्द नहीं निकालना चाहिए, वह ड्रामा वह और वह बाबा वह, जो स्वपन में भी नहीं था, वह भाग्ये घर बैठे मिल गया, इसी भाग्ये के नशे में रहो, स्लोगन मन बुध्धी को शक्तिशाली बना दो, तो कोई भी हलचल में अचल अडोल रहेंगे, अच्छा, आज के ज्यानमोती में हम जानेंगे कि सत्युग में स्रीक्रिशन के साथ पढ़ने वाली, रास करने वाली जो आत्माएं हैं, उनका संगम युग पर पुरुशार्थ कैसा होगा, अर्थात कैसे पहचाने कि यह आत्मा सत्युग में स्रीक्रिशन के अंगसंग रहेगी, जा झाल झाल